तरह करता हूँ अच्छे होंगे और आपको विद्द्ध गयान की तयारी है वच्छो बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी बच्छो डेली की तरह हमारा जो प्रैक्टिस सेट आता है वही क्या है तरीका रहेगा लेकिन क्या है एक चीज एक्स्ट्रा आपको देखने को मि लेंगे तो यदि आप न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब अभी से कर लें तो करते हैं स्टार्ट बिना कुछ देरी की विए पहला सबसे पहले क्या है पीछे की वीडियो में करा दिया है यदि आपने नहीं देखी हूँ तो जाकर चैनल पेज पर देख सकते हूँ ठीक ह तो जब आपके पास में कहा है लंबाई और चोणाई हो लेकिन हमारे पास में तो केवर लंबाई दे रखी है चोणाई अभी नहीं दे रखी है तो पहले क्या करेंगे चोणाई गयात कर लो यहाँ से ठीक है करते है देखो छेतरफल का जो आयत का फर्मूलर रहता है वह L तो आयत का परिमाप रहता है वो क्या रहता है दो ब्रेक्ट ना भी बरावर कितना दे रखा है 360 थिक है यानि कि लंबार यहां पर लगा दीजी कितनी दे रखे 20 इंटू में कितना है वी बरावर में कितना हो जाएगा 360 60 solve कर लिए दो 0-0 इसी प्टीर कर जाएगा 3 2 से काटोंको 36 जितना जाएगा ठीक है यानि कि बरावर कितना जाएं 18 आप इसमें क्या करेंगे हमारे पास में वी यानि कि चौणाई वी आगए और लमबाई वी अब आराम से हम क्या इसका क्या है परिमाप जात कर सकती है तो ज का जो परिमाप है यह आयत का ठीक है यहां पर लगा दीजी सभी वैली 2 मेरे किट में L कितना है हमारे पास में L है 20 यह लगा दिया पिलस B कितना दिरेक्षा 18 18 और 20 जब एड करोगो तो 20-30 यानिके 38 हो जाएगा 38 में यह वाला जो 2 है इसकी और क्या गुणा कर दीजिए 2,8,16,2,3,6 और 1,7 तो इसका जो आयत का परिमाप वनेगा वो कितना वनेगा अर्था तो option number कौन सा बनने वाला है यह जो option right वनेगा वो क्या है बी option आपका बिल्कुल right answer हो जाएगा आगला कुशन देख लेते 43 वा नमबर कुशन बहुत ही important कुशन है ऐसे कुशन आपके paper में क्या है कई वार बन चुकी है बहुत ही important कुशन लेके आए लेके कुशन द तो दोनों मिलकर काम का एक तेहाई वहाग कितने दिन में समप्त करेंगे कुशन को पहले अच्छे तरीके से read किया करो ठीक है उसके बाद ही क्या है उसे solve किया करो तो ज्यादा बेटर रहेगा ठीक है तो देखो करते हैं solve किस तरीके से करना है हमने देखो A हमारे लिए A द एक इसने कर सकता है दस दिनमें कर सकता है जबकि यग D15 से क्या है तैसे तो देखो यह कितने दन-म eld म कर सकता है तो 10 से बाकता कर लो इस त्यसक्स के लिए 10 ँह 30 आinge फारत इसस से हमें यह पता चल गया कि जो ए है वह एक दिन में तीन कर रहे कर रहा है। तो दस दिन में कितना दस्तियां, तीस कारे पूरा कर रहा है, आप यसे बी को देख लीजिए, पंदरे से भाग कर लीजिए, तीस के लिए पंदर दूनी तीस, इससे हमें ये पता चल गया, कि क्या है, बी एक दिन में दो कारे कर रहा है, बी कितना कारे कर रहा है, दो कारे कर रहा है जबकि क्या है एक कितना कार रहा है तीन कार रहा है एक दिन में कर रहा है अब बात आगे क्या कर रहा है कि दोनों मिलकर काम का एक तेहाई भाग यानि तीस काम नहीं कर रहा है वो एक तेहाई काम कर रहा है तो तीस का एक तेहाई निकालना चाहाऊगे तो कितना हो जा 10 अपे कार्य कराना है 10 ठीक है ना किससे कराना है 2900 मिलकर कराना है बहुराइ 25 काम कर रहा है तो दूर्थात상 दों Inspect कर रहा है यह एक जैसे कि option number C में हमारे लाइद दे रखा है दो दिन ठीक है आगला कुष्ण देख लेते हैं 44 यानि 44 नमर कुष्ण क्या दे रखा है बोल ला है कि 400 रुपई का 5 वर्स का साध्रन व्याज 170 रुपई है उसी दर से 1200 रुपई का 4 वर्स का साध्रन व्याज कितना होगा कुष्ण को पढ़ दिया अच्छे से देखो बहुती सिंपल तरीके से सोट तरीके से कहा आपको कुष्णों को कराया जाएगा क्योंकि आपके पास में क्या है ज्यादा टाइम में ही रहता है पीपर में लेकिन एक बास खूब सोच लेना जो बच्चा मेंत करके आएगा वो ज्यादा क्या है सेलेक्शन का हगदार रहेगा तो क्या है ज्यादतर क्या है बच्चे कर जाते हैं लेकिन क्या है जो बच्चा क्या है मैत करता है उसी क्या है सेलेक्शन ज्यादतर होता है ठीक है तो देख लीजी करते हैं कुछन के लिए अच्छे से देखो यह जो क्या दे रखा है चार सुरुपए यह क्या दे रखा है देरक है लेकिन इसमें ब्याज नहीं ते रखा है यसमें पूछ रहा है किसे तरही सो करेंगे यहां पे पर पता होग clinic साधहन म्याज वोह क्या होता है ऐसाइज बरावर PRT upon 100 अब आप कहोगी SI PRT क्या है एक पार बता देते हैं SI मतलब क्या है यहाँ पर Simple Interest यहनि की साधन ग्याज P क्या है यहाँ यहाँ पर P मूलधन है यहनि प्रिंसिपल R क्या है यहाँ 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 यहनि की दर है और T क्या है दर यहांि की रेट हो तो हम क्या है ब्याज को ग्याद कर सकती है तो पहले हम क्या करेंगे दर यहां की क्या है ब्याज रेट ग्याद कर ले तो देखो फर्मूला क्या रहेगा SI बरावर PRT अप उन में 100 SI यहनि की साधन ग्याज कितना दे रखा एक सो सत्तर रुपए गुणा प्रिंसिप सोरी बराबर में प्रिंसिपल यनकी मूल धन मूल धन कितना दे रखा है चार सो रुपए दर हमें ग्याद करनी है और समय कितना दे रखा है एक सेकेंड यहां पर देख नहीं रहा है रेज कर लेते हैं सहां समय दे रखा है वो कितना पांच वर्स और बटे में कितना लगेगा सो बस सौल कर लीजिए दर निकल आजेगी यहां से तो दो जीरो से यह दो जीरो कट जाएंगे ठीक है अब यहां से क्या रहेगा पांच से पांच की और चार की गुणा करोगो तो यह 20 बनेगा वाचो और यह 20 का क्या करेंगे हम ज ब्याज घ्याद करने के लिए अगली कंडिशन में रेट की जरूरत पड़ते वह हमने क्या है ग्याद कर लिया ठीक है तो अब करते हैं हम रेट कितना लगाएंगे अब 17 बटी 2% का लगाएंगे तो इसे रेज कर देते हैं ठीक ना क्योंकि यह तो हमारे लेक्षघ करने का और मूलधन इस बार कितने दे रखा है बारेएशों दे रखा है तो हमने वह लगा दिये 200 गुणा समय थी न पी होगा मूलधन और आर निकाला ता, 73 बते दो परसेंट निकाला था गुणा समय, समय कितना है? 4, ठीक है? यह हमने क्या है पी लगा दिया, यह हमने क्या है रेट या नहीं, इह नहीं कितना जाए कि सौ, बस सॉल्व कर लिजिए दो जीरो से, दो जीरो कर जाएगा, दो से काटोगे, इस के लिए चा तो दूनी 4 दो आएगा ठीके ना इनकी गुणा कर लीजी 17 दूनी 34 और गुणा में कितना है 12 बारे की और 34 की गुणा कर लीजी 12 48 की आठ असिल 4 बारती है 36 364 चालेस यानि कि 36 और 4 40 यानि कि 408 रुपई क्या बने गा इसका ब्याज बने गा ठीके ना कितना बने में यह भी क्या है है मारा साध्रावाज व्याज यानि कि सिंपल इंट्रेस्ट स्कूझ को लेकर क्या है कुश्ण दे रखा है यह बोल रहा है कि कितना मूलधन 3% बारसिक व्याज की दर से 3 बरस में 3270 हो जाएगा ठीक है कुश्ण का मतलब समझू क्या बोला है कि कितना मिस्रधन हमें ग्यात्करना यह अब कोशन में मिस्रधन दे रखा हो यानि इमाउंट दे रखा हो तो जो फॉर्मूला बनता है वो ये बनता है पी रेक링 सड़िहिए टिफ द्रें चिसमील में रहेगा यह मूंध films रहेगा मुंत VO में 100 ठीक अब प्लस का की रहेगा रहे वन को अब में ये रहेगा तो आप लगा लें ये सभी गेलिए देखो एमाउंट 3270 दे रखा है ठीक है पी हमें ग्याद करना है आर हमारे लिए 3 परसेंट दे रखा है और समय हमारे लिए 3 दे रखा है और बटे में कितना जाएगा 100 पिलस 1 ठीक है यह बना अब यहां से इसे सौल करोगे तो क्या बनेगा देखो 100 एकम 100 पिलस 3 ठीक है नो जोड़ दोगे इसमें 109 बन जाएगा यह अर्थात हम लिख सकते हैं 3270 बरावर पी गुणा में कितना बना था हमारा 109 और बटे में 100 ठीक है न यह बना था बस अब इसे सौल्व कर लीजी इसे क्या कर लो सौल्व कर लो तो करते हैं 109 से 3270 को भाग करोगे कितना बार चला जाएगा तो देखते हैं 3927 यानि कि 109 से 327 को भाग करोगे तो 3 बार जाएगा देख लीजे 3927 और 3 एकम 3 और एक यह 0 बचा हुआ है ठीक है अब इस 100 की और इस 30 की मल्टिप्लाई यानि कि गुणा कर लीजी जब 30 की और 100 की गुणा करोगे तो कितन बनेगा 3000 कितना बनेगा 3000 जो कि हमारा क्या है राइट अंसर होगा ठीक है देखती है कौन से ओप्सन में दे रखा है तो यह जो दे रखा है वह आपको कहें बी ओप्सन में बिल्कुल कहा है इस पश्टर तरीके से दे रखा है 3000 रुपए ठीक है तो इसका जो मूलधन देली आपकी क्या है प्रेक्टिस कराई जा रही है तो देखती है अगला कुशन 46 नम्मर कुशन यह आपका क्या है लाव हानी से संब्दित कुशन है क्या बोल रहा है 125 रुपई की बस्तू को 150 रुपई में बेचने पर 30 लाव क्या होगा सिंपल कुशन ने बहुत ही कहस द 50 बिक्रमूल दे रखा है इस 150 बिक्रमूल में से क्या है हम क्रमूल कम कर दें 125 तो कितना आएगा 25 अर्था उसे 25 रुपई का लाव हो रहा है यदि वो प्रतिसत में ना कहता तो हम डारेक्ट बोल देते हैं कि उसे 25 परसेंट का लाव हो रहा है लेकिन वो प्रतिसत लाव प 25 पंजे 125 पांच बार गया 5 से 100 को भाग कर दीजिए 5 दूनी 10 अर्थात कितना आया 20 अर्थात कितना आया 20 20 हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा जैसा कि option नमबर C में दे रखा है ठीक है ना 20% हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा तो इसी तरीके से बहुती शूर तरीके से यहां तो कुश्ण कराए जाते हो बस आपको करना क्या है योद पसंद आ रहे है कि कुश्ण तीका समझ में आ रहा यदि कोई चाल किलो मीटर पती गंटा में दे रखी हो और मीटर पती सेकेंड में चेंज करनी हो तो आपको हमेशा ध्यान रखना कि 5 बटे 18 से गुणा कर देना ठीक न? कितने से गुणा करना है? 5 बटे 18 से गुणा कर देना बस आपका जो चाल है वो कहा है चेंज हो जाएगी किलो मीटर पती घंटा से मीटर पती सेकेंड में ठीक ना तो करते हैं सौल देखो 9 दूनी 18 और इसे कारते हैं 9 नम 81 अब तो कटेगा नहीं तो 9 और 5 की गुणा कर लिजी उपर वाली नमरों की कितना जाएगा 45 और बटे में कितना जाएगा 2 दो से और भाग कल दीजी 45 के लिए तो दो दूनी चार फिर से दो दूनी चार पॉइंट बढ़ाया दस हो गया दो पंजे दस अर्था तो बाइस पाइंट पांच मीटर पर सेकेंड अर्था साड़े बाइस मीटर पर सेकेंड की क्या है इसकी चाल आ जाएगी जैसा कि ऑप 24 रूपय प्रती कराम की की चीनी घू बैजने से 10 पर शेंट की हानी होती है रिकज़ समुरूक्ती इस हम दो पैट परने की दर से बिच रहा है तो उसे 10% की हानी हो रही है जब 10% की उसे हानी हो रही है 18 रुपए 30 kg बेचने से तो पहले हम ये देखेंगे कि बस्तु का क्रेमूल क्या है तो देखो, हमने माल लिया 1 kg ही उसने क्या है बस्तु खरी य ता चीनी खरी दिए यदी हम इसमें क्या है लगा दें यहाँ पर क्या है सो वटे में यह हानी हो रहे हानी हमेशा सो में से घटा के लिखेंगे ठीक ना सो वटे में सो में से घटा होगे हानी तो कितना हो जाएगा 90 गुणा अब यह हमारा क्या बनेगा यह हमारा क्या बनेगा इसे सौल करेंगे तो यह हमारा क्या बन जा तो देखो सो में जोड़ दोगे लाब कितना है दस कितना हो जाएगा 110 और बटे में कितना रहेगा सो ठीक है यह सो से सो कट जाएगा यहां जीरो से जीरो कर जाएगा नौ से काटो कि नौ दूनी अठा रहे 11 की और दो की गुणा कर लिजी कितना बनेगा बाइस जैसा कि आपको दे रखा है आपको क्या समझ में आया होगा सिंपल यह आपको ऐसे नहीं समझ मारा तो आपको सीधर सीधर यह करना है कि क्या है यहां पर दस परस में जोड़के सीधा करके लगाना 110 बटे सो सुल करोगे तो राइट अंसर बन जाएगा ठीक है सिंपल दुवारा से बताते हैं तो नौर्मल यह दे रखा है आठ अठारा दे रखा है अठारा दे रखा है यदि जो हानी दे रखी दस परसेंट तीना हानी तो क्या है बटे म करोगे कितना हो जाएगा 22 कैसे भी कर सकते हो ठीक है ना अगला कुशन देखते हैं यह भी बहुत सवर तरीके से आपको बताई जाएगा दोको कुशन दे रखा है राम का बेतन स्याम के बेतन से 20 परशेंट कम है तो स्याम का बेतन राम के बेतन से कितने प्रतिस्यत अधिक है तो चीह करना हैं आपको यह जो number दे क्राद है नंबर लिख लिया गुडा में 100 लगाना है आपोवन में क्या लगाना है यदि इहां पर कमी हो रही हो तो 100 में से minus करके लिखना है और मेlor में यहां पर नीकल मतं करेंगे 20 के लिए कितना आजाएगा असी पर सौल्ब कर लीजिए आपका अंसर बन जाएगा क्यों बीस चुक असी चार वार गया चार से इस सो को भाग करोगी कितना आजाएगा चार आठ एक आठ एक वच्छा स्वरी दो वच्छा बीस हो गया चार पंजे 20 अर्था 25 परसेंट क्या है बेतन राम के बेतन से अधिक है तो आपका राइट आंसर बनेगा वह कौन सा बनेगा जैसा कि ऑप्शन नंबर भी में दे रखा है अगला कुस्टन देख लेते हैं बोला है चार बच्चों की ओसत आयू 9 वर्स है एक और बच्चा आगमन से यह आ जाता है से ओसत आयू 10 वर्स हो जाती है नवांकुत नव नवांग स्वरी नव आगंतु को बच्चे की आयू क्या है तो देखो किस तरीके से स्वाल्व करना है आपको सीधा सिंपल दे रख रखा है चार बच्ची हैं इनका ओसत यहनि एवरेज दे रखा है इनका टोटल देख लो कितना होगा हमेशा ध्यान दखना इनकी यहनि बच्च जो भी संख्या होती है उस संख्या की क्या है गुणा एवरेज यहनि औस से कर देती है तो टोटल बन जाता है तो 4,9,36 यह त प्रवाइब बोल रहा है कि एक बच्चा और आ गया तो बच्चे हो गए पांच और बढ़ जाता है अब और जाता है पिर से इनकी दोनों की कर लो तो इनका भी क्या है योग बन जाएगा दस पंजे कितना हो जाएगा 50 यानि कि नए बच्चे आने से जो निका योग हो गया वो गया 50 वर जब कि पहले नए बच्चे की आयओ पूछ रहेगी आपको डी में दे रखाहते हैं अब रीज निंग का पोर्चन का डी रख्ण है सबसे पहले है यहां फे तुछ देख लीजिये, अच्छे से पढ़ लीजिये, किस तरीके से आपके रीजिनी के खुषना देहने वाली है, देखो बोल ला है, प्रिश्ण एक से चार में, प्रतेक प्रिश्ण में, चार A, B, C, D, D, दस आए गए है, इन चारों, चित्रों में से तीन चित्र किसी प्र रखा है दो को सबसे पहले इसमें क्या है अलग यान की भिन चुनना है हमारे यहां पर दे रखा है नल दे रखा है और इससे कहा है पानी निकल रहा है यहां पर डारेक्ट क्या है यह पानी की बूंद दे रखी है ठीक है और यहां पर क्या है यह बारिस दे रखी है तो और य यहां पर कोई पाणी का संब्द नहीं तो यह क्या हो जाएगा आपका बिलकुल अलग हो जाएगा ठीक है आगिऑ कुर्शन नमबर दो में बताना है आपको कौन सा अलग यानिकी भिन्द है का दे रखाए यह मा दे रखाए तो तो आपको बिल्कुल देखते ही पता चल रहा होगा इसका जो राइट अंसर बनेगा वो कौन सा बी ऑप्सन यानिकी ए क्योंकि यह जो हमारे रहेंगे यह जो अक्षर रहेंगे कास से और क्या है यह ग्याबाली है ठीक है ना स्वर और मेंजन को देखती हुए ठीक है और यह यह अगला देखे लीती है कुश्चन नमबर 3 में देखोगे तो आप पता चलेगा इसमें कौन सा बिन हैं तो बिल्कुल देखते ही आपको पता चल रहा होगा देखो यहां प 현 cash atrav Ram состояни इन में इसमें भी क्रॉस हो रखा है एक दूसरों को कहा काट रहे हैं या अंदर पहने हुए है जब कि इस बाले में आप देखोगे सभी अलग अलग है इसलिए जब अलग है तो यह एक आप्शन भी क्या हो जाएगा बिलकुल अलग हो जाएगा ठीक है अगला कुश्चन दे दे रखता है ऐसे ही डी नम्मर दे रखा है हमारे लिए कट लगा हुआ संकेत दे रखता है लेकिन यह क्या है एक प्याला है और इसमें क्या है यह क्या है इसमें बास में निकलती भी दिखाई दे रहे हैं लेकिन इनका संबंध इससे क्या है कुछ ऐसा नहीं है तो आपका प्रशन पंच तक क्या देखना है बाइं और एक क्या है प्राशन चित्र दिया गया है दाइं और तीन-चार आकिरती दीगी इन चिनित उत्तर दिये गई है ले इनके समान कौन सा चित्र है वह option आपको बताना है को तो देखो एक तो बिल्कुल अलग हो जाएगा। बी बिल्कुल सही हो जाएगा ठीक न सी भी अलग हो जाएगा तकि थी वाले में कुछ इस तरीके से बांदे रखी ही लाएन है, इसलिए इसमें कुछी लाइन से नहीं बांदा गया है, जबकि आपको क्या दिखेगा? एक बार द्वारा से रेज़ करके दिखाती है, बी में बिल्कुल इस पश्ट तरीके से दिखाएगा, इस तरीके से बंदा हुआ है, ठीक है, तो option number B आपका बिल्कुल right answer हो जाएगा, आगला question देख लेते हैं, question number 6, 6 number question में क्या दे रखा है देखो, इसके समरूप आकिरती आपको देख के बतानी है, तो सबसे पहले क्या देखोग को दिख रही होगी, question number 7 देख लेते हैं, 7 number question में इसकी तरह कौनसी आकिरती दिख रही है, तो देखो, 7 number question में देखोगे, तो क्या अलग मिलेगा, देखो, पहले option में तो ये अलग है, दिख रहा होगा आपको यहां, ऐसा है नहीं, दूसरे option में क्या है, इसकी चौंच अल ठीक है, अगला question देखते है, question number 8, 8 number में और हमें देखना है कौन सा बिसम है, 8 number question में देखना है, sorry, बिसम नहीं, सेम है, यहीं इसके समरूप आकिरती है, ठीक है, अब देखो, यहां पे थोड़ा सा part काट रहा है, और क्या है, किस इस कौने से इस कौने में गया हुआ है, त इसका right answer हो जाएगा option number D, ठीक है न, अगला question देखिए, अब अगला जो भाग 3 है, उसमें क्या देखना है, आपको देखना है, इसमें कि कौन सी आकिरती यहां पे लगाएं, इन 4 उत्तर आकिरतियों में से, कि यह जो दी गई आकिरती हमारी पूर्ण हो जाए, ठीक है, तो देखते हैं, देखो कौन सी आकिरती लगाने पर यहां करती पूर्ण होगी, देखो D option तो बिल्कुल नहीं होगा, कोई मेंची निखा रहा है, इसमें, अब उसके बाद में देखो, क्या बचीगा, आपको B option भी नहीं होगा, क्योंकि यहां पे क्या है, यहां पे क्या है, बर्ग दे रखाए, तो यह भी नहीं होगा, A option देखो गए, तो A option में आपको क्या मिलेगा, A option भी क्या है, बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि इसका मुह इस तरफ है, यह देखो, सीधा-सीधा यह वाला लग जाएगा, बहुत अच्छे तरीके से इसमें लगा के, और आप क्या आकिरती को पूरा फेट कर सकते हो, तो A option कौन सा वनेगा, इसका right answer, C option आपका बिल्कुल right answer हो जाएगा, देखते है, question number 10, question number 10 में बताना है, कि कौन सी आकिरती लगाए, कि आपका बिल्कुल क्या है, सही, जो का है, cut out दे रखाया, अर्था आकिरती दे रख की B वाले में क्या दे रखा, B वाला वी, C वाला आपका बिल्कुल right answer हो जाएगा, जैसे ही यहाँ पर यह लगाओगे, तो यह वाली जो लाइन है, वो इसको क्या circle को पूरा कर देगी, यह सभी में चोटे-चोटे क्या है, यह लगे हुए, कट वो इस तरीके से cut हो जाएगे कि हमारी जो आकरती यह पूर्ण हो जाए ठीक है ना, तो बिल्कुल आपको इश्पष्ट तरीके से दिख रहा होगा, B option, B option लगाओगे तो आपकी जो आकरती है, वो बिल्कुल पूर्ण हो जाएगी, यह वाली जो line है, यह वाली line, यह इस line को पूरा कर देगी, और बचे यह देखते हैं हाजी बिल्कुल सही यह बिल्कुल सही है और नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा यानिकी सी लगाऊगे तो आपके आकरती पूर्ण हो जाएगी ठीक है अगला देखते हैं भाग चार बाग चार में क्या देखना है 13 से 16 के में उपर की बताना है फिर आगे क्या आएगा सबसे पहले एक सरकल दे रखा फिर सरकल और ट्राइंगल दे रखा फिर सरकल ट्राइंगल और क्या है बर्ग दे रखा है फिर आगे क्या आएगा यह आपको बताना है आगे क्या आएगा यह आपको क्या है बताना है यह आपको क्या है बत जैसे कि इसमें 3 घलत हो जाएगा 3 दे रखी है गलत हो जाएगा दे रखाता है यह यहां कि आईगा तो आपको लगज्वाह गञेगा विलुकुल देखनेे कि इसहर स्ट हो रहा हो गा यहां पर नमरों होता हुआ चलना हो चल रहा हैै तो जो को एक की तीन वार गुणा करोगे एक कंब एक कंब एक की की आएगा फिर यहां पर गहन दो दूनी चार दूनी आठ एयन्ство की तीन वार गुणत कर गये लोग इन थीन फ़िह प्र शेर्याया तरन तो पर देखती है कौण बाच्चा इसका राइट आंसर देता है। अगली वीडियो में आपको देखने को मिलेंगी। यदि आपको कुस्टण पसंद आया हूँ, तो वीडियो को लाइक जरू करने। और यदि आप न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ठीक है ना और इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें ठीक है ना तो आसा करता हूँ आपको बहुत अच्छे तरीके से कहा चीज है समझ में आई होंगी और कल क्या रहेगा मैत के साथ कहा गध्या देखने के लिए कहा पता चलेगा आपको किस तरीके से पैटरन आता है उसी पैटरन पर कह को सब्सक्राइब बनने बहुत आए खाल पाल कर दो